Good morning everyone, seventh class. कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. Today is twenty ninth of October और डे है फ्राइडे। तो आज से हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, हिमाचल की लोक संस्कृति एवं योग का अध्याय ग्यारह, सफल जीवन हेतु योग के नियम। तो सफल जीवन के लिए जो वो आपको कुछ नियम पता होना चाहिए, ओके, ठीक है। पिछले चैप्टर में हमने कई सारी योग क्रियाओं के बारे में डिस्कस किया, कई सारी सूक्ष्म क्रियाओं के, कई सारे योगाभ्यास किए, ठीक है। तो कुछ नियम भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, सफल जीवन बनाने के लिए। तो काफ़ी अच्छा चैप्टर है, काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है। जो भी इसमें जो वो योग आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, जो भी क्रियाएँ देखने को मिलेगी उनको आपने साथ साथ में करना भी है, उनके आपने पिक जो वो सेंड करके भेजनी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इस चैप्टर को पढ़ेंगे और कल इसका अभ्यास के क्वेश्चन करेंगे। तो सबसे पहले समझते जाइए जो भी अभ्यास के क्वेश्चन है उनको जो भी यहाँ पे जो वो साथ साथ में डिस्कस करेंगे, क्या क्या जो वो अभ्यास में पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा है कि वीरेंद्र आज प्रातः पाँच बजे उठकर जो वो तैयार हो गया। वीरेंद्र कोई लड़का है, ठीक है, पाँच बजे उठकर तैयार हो गया। उसकी माँ रसोई घर के पास वो दिनचर्या के कार्यों में लगी है। माँ ने वीरेंद्र से पूछा कि बेटा आज इतनी जल, जल्दी जो वो कहाँ जा रहे हो? तो वीरेंद्र ने बताया कि माँ आज मैं मेरे साथी किशोर मंदिर माथा टेकने जा रहा हूँ। मेरे साथी किशोर आ, मैं और मेरा साथी, यस मैं और मेरा साथी, ठीक है, मैं और मेरा साथी मतलब कि वो और उसका साथी किशोर, क्या नाम है उसके साथी का, किशोर, मंदिर में माथा टेकने जा रहे हैं। तो माँ बोली ठीक है, शौच जाकर हाथ धोना, दातुन के पश्चात स्नान करके ही जाना, ठीक है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, जब भी मंदिर में जाएँ तो शौच में जाकर, शौच जाने के बाद हाथ धोना है, ठीक है, दातुन करने के बाद जाएँ, नहाने के बाद जाएँ, ठीक है, स्नान करने के बाद जाएँ। तीन चीज़ याद रखिए, शौच करने सुबह हाथ धोने अच्छे से, दातुन करें, स्नान करने के बाद नहा करके जाना चाहिए, ठीक है। वीरेंद्र बोल रहे हैं मैं, मैं ये दिनचर्या की गतिविधि जो वो कर चुका हूँ, अच्छा माँ मैं चलता हूँ। तो वीरेंद्र बोल रहे हैं मैं सब कुछ कर चुका हूँ, शौच जा चुका हूँ, हाथ धो चुका हूँ, दातुन कर चुका हूँ, ब्रश कर चुका हूँ, जो भी है, स्नान कर चुका हूँ, ठीक है। तो सब कुछ कर चुका है। तो माँ के चरण स्पर्श करके वीरेंद्र मंदिर की ओर चला जाता है। तो जब भी आप बाहर जाएं तो अपने माँ पेरेंट्स के जो वो जो भी हो फादर मदर, उनके जो वो चरण स्पर्श करके, पैरों को छू करके जाएं, ठीक है। तो किशोर बोल रहा है आगे वीरेंद्र, किशोर जो कि उसका दोस्त है वो बोल रहा है आगे वीरेंद्र, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था, जरा दौड़ लगाएं तो सेहत के लिए लाभदायक होगा, ठीक है। तो दौड़ लगाने लगे वो, तो वीरेंद्र बोले ठीक है चलो दौड़ना शुरू करते हैं। दोनों मित्र दौड़कर मंदिर पहुंचते हैं जहां पुजारी जी पूजा अर्चना में व्यस्त थे। तो वीरेंद्र बोल रहे हैं प्रणाम पुजारी जी। तो पुजारी जी अब नियम बताएंगे शायद। तो देखिए यह कहकर वीरेंद्र और किशोर मंदिर में प्रभु की मूर्ति के समक्ष जो वो नतमस्तक हो जाते हैं। कुछ देर आंखें बंद करके जो वो ध्यान लगाते हैं, ठीक है। आप भी आंखें बंद करके जो मंदिर में जाते हैं तो ध्यान लगाते हैं ना, थोड़ी देर के लिए कुछ मन्नत होगी होती है तो मांग मांगते हैं, मतलब कि एक प्रकार से ध्यान लगाते हैं, ठीक है। तो किशोर बोल रहा है पुजारी जी आप प्रतिदिन बहुत अच्छा भजन कीर्तन करवाते हैं, आज मैं अपने मित्र वीरेंद्र को भी साथ में लाया हूँ, यह भजन कीर्तन प्र, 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 प्रवचन सुनने का इच्छुक है। तो पुजारी बोले बहुत अच्छी बात है किशोर, भजन हमारी भारतीय संस्कृति का प्राण है। क्या है? भारतीय संस्कृति का प्राण है। वह अच्छे संस्कार वह श्रेष्ठ गुण जो वो इससे प्राप्त होते हैं। हर व्यक्ति को जो वो विभिन्न विभिन्न आगे है पेज नंबर सेवेंटी नाइन।
सॉरी सेवेंटी थ्री था तो सेवेंटी फोर है, ठीक है। विभिन्न नियमों का पालन करना चाहिए। नियम का संबंध है संबंध है उन साधनाओं व निर्देशों से जो कि मानव बहित व व्यक्तित्व व्यक्तित्व विकास में सहायक है। स्वस्थ, सुंदर व विवेकशील जीवन में अनुशासन का समावेश नियम ही करवाते हैं। स्वस्थ व सुंदर समाज के लिए निर्माण के लिए आपको इन नियमों के बारे में जानना चाहिए। तो किशोर बोले ये नियम क्या क्या है पुजारी जी? तो नियम याद रखिए, नियम ही सबसे पहला क्वेश्चन आएगा, नियम किसे कहते हैं? तो नियम क्या क्या है? तो पुजारी जी बोले व्यवहारिक दृष्टि से जो वो योग के अंतर्गत पाँच नियम जो वो मानव के लिए देखिए यहाँ पे नियम क्या है वो जो वो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा। नियम का संबंध है उन साधनाओं व निर्देशों से जो कि मानव बहित और व्यक्तित्व विकास में सहायक है, ठीक है। तो इसको आप लिख सकते हैं फर्स्ट ही क्वेश्चन में, ठीक है, यहाँ तक। नेक्स्ट है नियम क्या क्या है? तो व्यवहारिक दृष्टि से योग के अंतर्गत पाँच नियम बताएँगे। तो पाँच कौन कौन से? शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय एवं ईश्वर प्रणिधान, ठीक है। तो इन पाँच नियमों का नित्य प्रति पालन करना मानव कल्याण के लिए आवश्यक है, अन्यथा यह जीवन जो वो सफल व दुखद, सॉरी दुखद नहीं, सुखद नहीं बन सकता, ठीक है, दुखद बन जाएगा। वीरेंद्र पूछ रहा है कि पुजारी जी क्या नियम हम, हमारी दिनचर्या से जुड़े हैं? तो हाँ, हमारी दिनचर्या से जुड़े हैं, पर पुजारी जी बोल रहे हैं शौच जो कि दिनचर्या से जुड़े हैं, ठीक है। शौच जो कि आप टॉयलेट जाते हैं तो वो भी आपकी दिनचर्या ही है, ठीक है, रोज करते हैं। तो शौच का अर्थ है पवित्रता एवं स्वच्छता। क्या अर्थ है? शौच का अर्थ है पवित्र और स्वच्छ। यह दो प्रकार का होता है, आंतरिक शौच और बाह्य शौच। बाह्य शौच जो व्यक्ति जो प्रतिदिन करते हैं, बाह्य शौच जो आप प्रतिदिन करते हैं, ठीक है, शरीर की सफाई भी करते हैं तो शरीर की सफाई भी हो जाती है, ठीक है। लेकिन आंतरिक शौच से तात्पर्य है कि मानव के अंतर्मन, ठीक है, क्या लिखा है, मानव के अंतर्मन व विचारों की शुद्धता और पवित्रता, ठीक है। अंदर से तो मतलब कि बाहर से तो आप साफ हो गए, अंदर पेट भी साफ हो गया, ठीक है, लेकिन आपके विचार में शुद्धता होनी चाहिए, पवित्रता होनी चाहिए, वो जो वो अंतर्मन से जो वो आंतरिक शौच है, ठीक है। तो आंतरिक शौच का अर्थ हो गया मानव के अंतर्मन और विचारों की शुद्धता और आंतरिक शौच, शौच, ठीक है। तो मानव के आगे लिखा है दोनों ही महत्वपूर्ण है। बाह्य शरीर की स्वच्छता जल से होती है, ठीक है, बाह्य शरीर की स्वच्छता जल से होती है। शुरू स्कूल, घर, गाँव से लेकर पूरे विश्व में विद्यमान वस्तुओं की स्वच्छता जो वो बाह्य शौच का जो मूल उद्देश्य है। लेकिन मानव के व्यक्तित्व गुणों और विचारों, भावनाओं और आदर्शों की शुद्धता आंतरिक शौच का उद्देश्य है। यह एक बहुत आवश्यक है मानव इन दोनों को अपनाएँ। तो आप भी जो वो बाहरी शौच तो डेली करते हैं, लेकिन आंतरिक शौच को भी करें, अपने मन को जो वो स्वच्छ रखें, पवित्र रखें। नेक्स्ट है किशोर, फिर दूसरा नियम कौन सा है पुजारी जी? तो पुजारी जी बोल रहे हैं संतोष यानी संतुष्टि। तो यदि मानव के पास संतोष रूपी धन नहीं है तो वो धनवान होते हुए भी कंगाल है, मतलब कि उसके संतुष्टि नहीं है, पैसा तो बहुत है, संतुष्टि नहीं है, ठीक है, तो वो कंगाल है। अ, समाज में भौतिक वस्तुओं व माया के प्रति आकर्षित करने वाला मानव संतोष को प्राप्त प्राप्ति नहीं कर सकता, संतोष की प्राप्ति नहीं कर सकता। इसी कारण प्राय अपराध होते हैं, झगड़े, दंगे व समस्याएँ आती उत्पन्न होती है। यदि मानव जो वो चित्त पर नियंत्रण करें और इच्छाओं को नियंत्रित करते हुए उपलब्ध वस्तुओं व वर्तमान स्थिति में संतोष प्राप्त करें और तो उसका कल्याण जो वो निश्चित होगा। वीरेंद्र पूछ रहा है कि पुजारी जी आपने तप के बारे में हमें नहीं बताया, कृपया तप के बारे में बताएँ। तप तप मतलब तपस्या, ठीक है। नेक्स्ट है पेज नंबर सेवेंटी फाइव। यस, तो यहाँ पे लिखा है पुजारी, तप का अर्थ है स्व सॉरी यहाँ पे लिखा है स्वेच्छा, ठीक है, यस स्वेच्छा लिखा है, मात्रा जो वो यहाँ पे मिस प्रिंट हो गया। स्वेच्छा से जो गर्मी, सर्दी, भूख, प्यास, कष्ट आदि सहन करके किसी सार्थक उद्देश्य की प्राप्ति का नित्य प्रयास करना, ठीक है। मतलब कि अगर आपको गर्मी लग रही है तो उसको सहन करिए, सर्दी लग रही है सहन करिए, भूख लग रही है तो सहन करिए, प्यास लग रही है सहन करिए, कष्ट हो रहा है तो सहन करिए। उसको सहन करते हुए किसी एक उद्देश्य की प्राप्ति का नित्य प्रयास करना ही तप होता है। तो याद रखिए तपस्या ज़्यादा आसान नहीं है, तपस्या करना कठिन है। तो देखिए व्यापक अर्थों में तप का अर्थ होता है सहजता। क्या अर्थ होता है? सहजता, सरलता एवं सहज जीवन यापन करना। तो तप जो वो सहनशीलता से ही संभव है, मतलब कि सहन सकते, सहन करने की शक्ति होनी चाहिए आपके पास। मानव परिस्थितियों के अनुरूप ढलें और सहजता सुख दुख को स्वीकार करें तो यह वह भी तपस्वी कहलाता है, ठीक है। तो याद रखिए अगर आपको भी तपस्वी बनना है तो ऐसा नहीं है कि आपने जो वो अच्छी तपस्या करनी है। तो यहाँ पे लिखा है कि अगर आप तपस्वी कह मतलब कि आप अपने आप को कहलाना चाहते हैं तो जो आप सुख दुख को मतलब कि मानव की जो परिस्थितियाँ हैं, चाहे दुख हो रहा है, दुख आ रहा है, दुख सुख आ रहा है, ठीक है, उसको जो वो स्वीकार करते हुए आगे बढ़े, ठीक है, वो भी तपस्वी है। तो तप जो वो सामाजिक सामंजस्य का मूल है, बिना तप के जो वो आध्यात्मिक और सामाजिक उन्नति जो वो संभव नहीं है। अतः हर मानव को तप करना चाहिए, प्रभु के ध्यान हेतु जो वो तप शेष कर है। तो मैंने आपको बताया था कि तप करना इतना आसान नहीं है, तो ये तो अलग टाइप के तप होते हैं, ठीक है, तपस्या होती है। लेकिन यहाँ पे लिखिए एक बात बहुत ही अच्छी कि अगर आप भी तपस्वी हैं तो आपको जो वो सुख दुख जैसे चल रहा है उसको स्वीकार करते हुए, सहन करते हुए आगे बढ़ो, ठीक है। तो यही आपकी तपस्या है। नेक्स्ट है किशोर, सत्य कहा पुजारी जी, स्वाध्याय के बारे में हमें जानकारी दी। स्वाध्याय क्या होता है? पुजारी जी बोल रहे हैं कि आप विद्यार्थी हैं इसलिए आपको जो वो यह प्रतीत हो रहा है कि स्वाध्याय का अर्थ होता है ज्ञानार्जन करना, परंतु इसका अर्थ जो वो सीमित नहीं है, विस्तृत है, बहुत अर्थ है इसका। स्वाध्याय का अर्थ जो वो एक और पाठ्य पुस्तकों, उत्तम धार्मिक व हितकारी पुस्तकों का सामाजिक व अध्ययन कर जो वो ज्ञानार्जन करना है, वही दूसरी और आत्मावलोकन व आत्मालोचन भी जो वो स्वाध्याय का ही रूप है। व्यक्ति अपनी कर्मियों की समीक्षा करते हुए उन्हें दूर करते करने का प्रयास करता है। यह जो वो स्वाध्याय का उद्देश्य है, ज्ञानार्जन की प्राप्ति नहीं है, अपितु ज्ञान का विश्व कल्याण के लिए व्यावहारिक प्रयोग उससे ही महत्वपूर्ण है। तो आगे लिखा है, वीरेंद्र पूछ रहा है पुजारी जी आप ईश्वर का बड़ा ध्यान करते हैं, ईश्वर के चरणों में आपने अपना जीवन समर्पित किया है, क्या यह भी कोई नियम है? तो पुजारी जी बोले बेटा हर मानव उस परम प्रभु का ही अंश है। ईश्वर जो वो प्रणिधान एक ऐसा नियम है जो कि मानव जीवन को सफल व सार्थक बनाता है। ईश्वर प्रणिधान का अर्थ है ईश्वर के प्रति समर्पण। आप ईश्वर के प्रति स्वयं को समर्पित करके आपके लिए उत्तम, यह आपके लिए उत्तम होगा। यह हम ईश्वर से प्राप्त ऐश्वर्य या सांसारिक वस्तुओं के लिए अपना सॉरी उसका धन्यवाद करें, न कि इस पर इन पर जो वो अहंकार करें। मैं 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 ठीक है, हर जगह मैं ही श्रेष्ठ हूँ, यह जो वो अहंकार है आपका। याद रखें, अहंकारी मानव को मानव को ईश्वर अवश्य अनुभव करवाते हैं कि वह जगत में उसकी कृपा के बिना कुछ भी नहीं है। ईश्वर के लिए अपने सामर्थ्य का अनुसार कार्य करें, सामर्थ्य के अनुसार। तो देखिए, अगर आप भी सोचते हैं कि मैं मैं ही हूँ, मैं जो कर सकता हूँ वो कोई नहीं कर सकता, मतलब एक प्रकार से मैं ही श्रेष्ठ हूँ, आप ये मानते हैं, तो आपके अंदर अहंकार है। तो याद रखिए, जो ईश्वर है वो आपको जरूर अनुभव दिलाते हैं कि मेरे बिना कुछ भी नहीं है, इस जगत में उसकी कृपा के बिना कुछ भी नहीं है। ये आपको अनुभव होगा अगर आप भी ऐसे हैं तो। नेक्स्ट है पेज नंबर 76, यहाँ पे लिखा है कि हम ईश्वर यहाँ पे यहाँ पे लिखा था कि हम ईश्वर के लिए क्या कर सकते हैं पुजारी जी, ठीक है। तो हम ईश्वर, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि ईश्वर को खुश करने के लिए ईश्वर की कृपा हो तो इसके लिए हम क्या करें। तो पुजारी जी बोल रहे हैं कि दीन दुखियों की सेवा करो, मदद करो, माता पिता और गुरुओं की सेवा करो, सम्मान करो, उनका मन वाणी और कर्म से जो वो अपने हित का प्रयास करना ही ईश्वर की सेवा है। तो याद रखिए, मानवता की सेवा करो, फल की इच्छा मत करो, यही है ईश्वर प्रणिधान। ठीक है, तो मानवता की सेवा करो, फल की इच्छा मत करो, ठीक है, कर्म करो, फल की इच्छा मत करो, ठीक है, आपने सुना होगा। अच्छा, अब मैं स्वांग स्वांग पुष्टि क्रिया करना चाहता हूँ, आप मंदिर में, मंदिर परिसर में बैठ जाए तो कैसे करना है। तो देखिए, वीरेंद्र पूछ रहा है कि पुजारी जी क्या अब हमें भी यह क्रिया सिखाएंगे। पुजारी जी बोल रहा है कि ठीक है, यदि आप इसे सीखने में इच्छुक है तो मेरे साथ यहाँ खड़े हो जाएं। अब अपने दोनों पैरों को फैलाएं, अपने दोनों हाथों के अंगूठों को मुट्ठी के अंदर की ओर बंद करें और अपने दोनों हाथों को कलाई को एक दूसरे पर जो वो तिर्यक रूप में रखें। अब जब अपने घुटने जो वो सीधे रखते हुए मुट्ठियों के ज़मीन पर रखते हुए सामने की दिशा में झुकें। अब सांस भरते हुए शरीर को बाएं से दाएं व दाएं से बाएं चक्राकार घुमाएं। यह क्रिया जो वो पाँच से दस बार करनी है। शाबाश, मेरे साथ यह क्रिया तुम भी करो। तो आपका यहाँ पे चित्र दिखाई दे रहा होगा। देखिए, इसको बोलते हैं स्वांग पुष्टि नंबर एक और स्वांग पुष्टि नंबर दो। तो अपने दोनों अभ्यास वो अच्छे से करने हैं। देखिए, अपने पैरों को पहले फुलाना है, अपने दोनों हाथों को देखिए कैसे मुट्ठी बंद किया है, एक दूसरे को बंद किया है, फिर जो वो नीचे की ओर झुकना है और इसको नीचे की ओर लगाने की कोशिश करनी है, इसको जो वो बार बार करना है अभ्यास को। देखिए यहाँ पर भी लिखा है, यहाँ पे पैरों को देखिए एक पीछे की ओर एक आगे की ओर, और अपने ऐसे हाथों को जो वो ऐसे पीछे की ओर थोड़ा सा मोड़ना है। तो ऐसे आपने करना है इसको। तो किशोर बने पुजारी जी इससे क्या क्या लाभ है, ठीक है। आ, तो यहाँ पे जो वो, अच्छा यहाँ पे जो वो लिखा है कि पुजारी ठीक है आप इच्छुक है, अच्छा ये बता दिया कि तुम भी इसको मेरे साथ साथ करो। किसारे सॉरी किशोर पूछ रहा है कि पुजारी जी इसके क्या क्या लाभ है। पुजारी बोल रहे हैं इस क्रिया से शरीर की शुद्धि होती है, रक्त साफ होता है, सब अंगों की पुष्टि के लिए व्यायाम जो वो महत्वपूर्ण है। इसी कारण से जो वो स्वांग पुष्टि क्रिया कहते हैं। तो क्यों कहते हैं स्वांग पुष्टि? क्योंकि सभी अंगों की पुष्टि के लिए यह व्यायाम जो महत्वपूर्ण है। तो आप भी इसको करें अच्छे से। देखिए, दोनों पैरों को फैलाइए, ठीक है। फिर जो वो दोनों हाथों को जो वो अपनी मुट्ठी को अंदर की ओर जो वो मतलब अंगूठे और उंगलियाँ जो है वो अंदर की ओर दोनों हाथों को ऐसे पकड़ें जोर से कस कर, ठीक है। फिर जो वो नीचे की ओर झुकें, ठीक है। तो इसको करें अच्छे से। और यहाँ पर भी बिल्कुल सेम है, इसको आगे लिखा होगा इसके बारे में। देखिए यहाँ पे लिखा है स्वारंग पुष्टि नंबर तीन। तो जैसे जैसे यहाँ पे चित्र बने हैं वैसे वैसे आपने करना है। एक तो पीछे की ओर झुकना है, हाथों को इकट्ठे करके पीछे की ओर झुकना है, ठीक है। एक आपने ऐसे मुड़ना है, मतलब पैर जो है ऐसे, लेकिन आपने ऐसे जो मुड़ना है, ठीक है, थोड़ा सा ऐसे करके जो वो आपकी फोटो भी ऐसे ही आनी चाहिए, ठीक है। तो सभी ने भेजना है ताकि मुझे पता चले कि आप भी अच्छे से कर रहे हैं। तो ये लास्ट ही था यहाँ पे। तो यहाँ पे लिखा है लास्ट में कि कहते हैं अच्छा बेटा श्रद्धालु पर, मंदिर परिसर में आ गए हैं, चलो आरती व भजन कीर्तन करें। यह कहकर जो वीरेंद्र बख्शी और पुजारी के साथ मंदिर मंदिर में चले जाते हैं और भजन कीर्तन से गुंजायमान हो जाता है। तो इन तीनों स्वांग पुष्टि अभ्यास को जो आप तीनों को करिए, अच्छे से करिए। कल से हम अभ्यास के क्वेश्चन करेंगे। Okay, thank you and have a nice day.